हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज आपका यूट्यूब इंडिया अपडेट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि हमारे जीवन में पानी का कितना महत्व है। पानी की तेज गति से विद्युत ऊर्जा की भी छिपी हुई है। उसकी आग को ही बड़वालन कहते हैं। यह समुद्र की आग होती है। चुल्लू भर पानी में डूब मरने के पीछे भी एक बड़ी कथा है। कहा जाता है कि ऋषि अगस्त्य अगस्त्य ने भी अपनी दिव्य शक्ति से एक चुल्लू में समुद्र को पी लिया था। तो इस साधारण शब्द चुल्लू के पीछे पूरा समुद्र छिपा हुआ है। पानी जब तक बहता है, शीशे की साफ होता है, शीशे की तरह साफ होता है। तभी तो कबीर कहते हैं, बहता पानी निर्मला, वह रुकता भी है तो कीचड़ में कमल खिलता है। पानी हमारे जीवन में इतना अधिक महत्व देता है कि बहता, बहना भी यात्रा है। नदी को गौर से देखिए, उसके सर्पिल चाल मुग्ध कर देगी। जब पानी जब पृथ्वी बनी, जब जल की भी उत्पत्ति हुई। ऋग्वेद के सातवें मंत्र में आया है कि अग्नि के परमाणुओं के साथ जल के परमाणुओं को मिलाकर जल बना। जल के देवता वरुण माने गए हैं। सृष्टि के आरंभ से लेकर प्रलय तक जल की महिमा का वर्णित है। जल का स्वभाव है शीतलता, बहते रहना इसकी नीति है। ये पृथ्वी की नसों में बहने वाले रक्त की तरह प्रवाहन है। जल जीवनधारियों के लिए प्राण शक्ति है। काम आ, काम करता है जल है तो खेतों में फ़सलें लहराती हैं, फल फूलों से लदे आकाश छूते वृक्ष दिखाई देने लगते हैं। ये फलदार वृक्ष हमारे पुरखों की तरह हैं। शस्त्र भी बड़े पत्ते की तरह बात करते हैं कि पौधों की सींचें वृक्षों की जला दें। जैसे तपस्या काल में पार्वती ने पौधों को पुत्रवत माना था, कालिदास की शकुंतला ऐसा जलदान करती दिखाई देती है। जल का दूसरा गुण है स्वच्छता और पारदर्शिता। दिन दिनकर कहते हैं कि सच्चाई की पहचान पानी से साफ जाहिर हो जाती है। अगर हमारे जीवन में पानी यूं ही बहता रहेगा और उसको हमारा बचाव नहीं करेंगे तो हमारे जीवन के लिए कितना आ, कितना ज़्यादा संघर्षमय हो जाएगा। तो प्रत्येक व्यक्ति को पानी की बचत करनी चाहिए और पानी का महत्व समझना चाहिए। तो सो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा यूट्यूब चैनल इंडिया अपडेट पसंद आया हो तो उसको लाइक और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।